हे गाइस, मैं जानता हूं कि बहुत सारे स्टूडेंट्स इस प्रॉब्लम में रहते हैं कि कैसे हम डिफ्रेंशिएट कर पाएं लूसी ग्रे वाली पोएम को लूसी पोएम से। सो, उसका एक सोल्यूशन हमारे पास है जो कि मैं इस वीडियो में दे रहा हूं। इससे पहली वीडियो जस्ट आपने देखी थी जो कि लूसी ग्रे पे बनी हुई है, लूसी ग्रे और द सॉलिटरी चाइल्ड या फिर हम कहें सॉलिट्यूड। तो वो पोएम बेसिकली बाद में लिखी गई थी एंड पब्लिश की गई थी लिरिकल बैलेड्स 1800 में। वो सिंगल पोएम है, वहां पे जो नेम है गर्ल का वो लूसी ग्रे है। लेकिन गाइस जब आप लुसी poems की बात करते हैं तो it's a combination of total 5 poems, जो कि उससे पहले यानी कि आप देख सकते हैं it was written from 1798 to 1801 and 1800 के सेकंड, uh, लिरिकल बैलेड्स के एडिशन में इसको पब्लिश किया गया था, सिर्फ एक को छोड़ के, यानी कि एक बाद में की गई थी। इसका मीन्स ये बना कि पब्लिश दोनों लिरिकल बैलेड्स के सेकंड एडिशन में होती हैं, लेकिन इसमें टोटल 5 poems हैं। अब जरा मैं आपको बता देता हूं कि लूसी ग्रे से कैसे अलग है। उस पर्टिकुलर पोएम का नाम है लूसी ग्रे, जबकि इसमें आप किस किस को देखेंगे, you can have a look at this. Lucy Gray poems consist of number 1, strange fits of passion have I known, number 1। Number 2, she dwelt among the untrodden ways. Third, I travelled among unknown men. Fourth, 3 years she grew in sun and shower. Fifth अगर देखेंगे, a slumber did my spirit, uh, spirit seal. तो ये 5 poems बेसिकली लूसी poems हैं और सेकंड एडिशन में लिरिकल बैलेड्स की 1800 में इनको पब्लिश किया गया था। और इनके बारे में मैं आपको बता दूं कि ये पर्टिकुलर पोएम क्या बताती हैं। These were the experimental poems. In the preface as told by William wordsworth, तो कॉलरिज एंड विलियम wordsworth का रोमांटिक मूवमेंट के लिए बड़ा जबरदस्त वर्क जो स्टार्टिंग में या हम कहें उसने एडवेंट किया रोमांटिक मूवमेंट का, उसी के लिए पोएम्स थी। तो इन पोएम्स की बड़ी खासियत यह है कि these were written in a common man language, यानी कि बड़ी सिंपल लैंग्वेज में लिखी गई थी। यानी अगर हम एक एक पोएम को देखें तो हमें सारी बातें समझ में आती हैं। तो बेसिकली आप यहाँ पे देख सकते हैं पब्लिश्ड इन 1800, आप देख सकते हैं इसमें, आ, ये पिक्चर को आप चेक कर सकते हैं। 3 years she grew in sun and shower, यानी कि टोटली नेचर से जुड़ी हुई चीज हम देख रहे हैं। नीचे आप देखेंगे Lucy four five, a slumber did my spirit seal. वैसे तो यहाँ पे हम देखें कि ये बेसिकली उसकी डेथ को शो करता है, but it is one of the Lucy poems. ऊपर आप देख सकते हैं strange fits, <coughs> sorry, strange fits of passion have I known, तो ये हमारी लास्ट वाली पोएम्स बनती है जो टोटली, आ, वही छोटे वर्ड्स में है, स्मॉल फॉन्ट्स में है, आपको दिख नहीं पा रही है।
तो ये बेसिकली नेचर के ऊपर सिंपल लैंग्वेज में लिखी गई Lucy poems हैं, टोटल 5 हैं, इनके गो थ्रू आप हो सकते हैं। तो बेसिकली यहाँ पे पूछा जो जाएगा वो क्या पूछा जाएगा, questions would be based on the difference between the Lucy Gray and the Lucy poem. Lucy poems पहले लिखी गई लिरिकल बैलेड्स में सेकेंड एडिशन में, लूसी ग्रे बाद में लिखी गई, लेकिन इसी समय पे आती है, यानी कि वो 1799 में लिखी गई थी, 1800 में पब्लिश कर दी गई, और ये 1798 से 1801 तक। तो ये बेसिकली डिफरेंस है Lucy poems और इनमें। बाकी आप नाम याद रखेंगे तो obviously you would find the solution of the question. So guys आज इसमें इतना ही, क्योंकि इसमें इतने ही डिफरेंस की जरूरत है। बाकी आप चीजें देख सकते हैं, इन लाइंस को याद रख सकते हैं जो स्टार्टिंग की लाइंस है और एंडिंग लाइंस है। So thank you so much for this, have a great time. इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।